अगर पाकिस्तान ने अपने व्यूजियम में विंकमांडर अभिनंदर का पुतला सजाया है तो इसमें कुछ भी नया नहीं है इने तो यह पुतला बहुत पहले रखना चाहिए था क्योंकि जैसे जैसे वक्त बीत रहा था अभिनंदर के 48 घंटों के पाकिस्तान प्रवास की इस मर्ती इस मुल्क में धुदली परति जा रही थी लेकिन अब अभिनंदर का यह पुतला इन तैमंद बाजों को याद दिलाएगा कि वे 48 घंटों से ज़्यादा भी इसे रोक नहीं पाए थी मतलब इन्हों ने जिस भारत्य सूरवीर को पगणा था वे वहाँ सेर की तरहरा और सारे तैमंद बाज मिलकर उसे सम्मान के साथ भारत की सीमा तक छोड़ने आए थी इस परसंग का पाकिस्तान के इतियास में बने रहनत जरूरी था क्योंकि बेमतलब के गदया नर्त करने में परंगत ऐसे वाक्या तोपी के बीच छुपी बुद्धी का अनावरन करने में बड़ी भूमी का निभाते हैं तैमंद गदेले हो चुके हैं उनका आनंद चीन के अलावा और कोई नहीं ले रहा है इसलिए वार म्यूजम में पाकिस्तान दुवारा बनाएगा अभिनंदन का इस्टैचू इन्हें कम से कम यह जरूर याद दिलाएगा कि इनकी ओकात क्या है वैसे भारते वायु सेना के विंकमांडर का पुतला पाकिस्तान के वार म्यूजम के एक काच के बॉक्स में रखने की बजाए इसलामाबाद के चुराये पर खड़ा करना चाहिए था या फिर इस पुतले को आईस पी आर के प्रांगण में इस्थापित करना था क्योंकि इस से इस मुल्क की जमता और बेफुजूल में मेडल लगाए घूमरे इस सेना को एहसास रहता की कैसे एक भारते सैनिक ने उसके घर में गुषकर एपसोला उडाया था और परमानुबम का राग अलापने वाले अलोपी दिन उसे दो दिन भी पाकिस्तान में कैद नहीं रख पाए थे गोर तलब है कि फरवरी में पुल्वामा वाक्या के बाद भारते वायु सेना ने पाकिस्तान के बाला कोट में घुषकर एरिस्टाइक को अंजाम दिया था और जैसे मुहम्मद के बहुत से जमूरों को हुरो की खोज में भेज दिया था इसके बाद पाकिस्तान ने हवाई कर्तब दिखाए जिसका भारते सेना ने करार जबाब दिया था हवाई बिडंत के दोरान विंग कमांडर अभिनंदन का विबान मिग 21 दुरगटना गरस्त हो गया था और वो पाकिस्तान के कबज़वाले इलाके में चले गई थे इसके बाद पाकिस्तान सेना ने उनको हिरासत में ले लिया था हाला कि भारत ने जब अपनी मिसाइलों का मुँ पाकिस्तान की तरफ किया तो इसकी फटकर गले में आ गई फिर दबाब में आकर पाकिस्तान को जुकना पड़ा और अभिरंदन को छोड़ना पड़ा था अभिरंदन को पाकिस्तान के अधिकारी सम्मान के साथ वागा बोडर तक विदाई करने आये थी मदरसा चाप पैदाईस है इसलिए इस मुल्क की कौम की सोच आज भी मुगलकाल से आगे की परगती नहीं कर पाई है 1965, 1991 और 1999 की भारत सिविली हार को भी पाकिस्तान की इतियास में जीत के रूप में पड़ाया जाता है यानि 93,000 पाकिस्तानी सैनिक भारत की सड़कों पर जढ़ू लगा कर चले गई पर इन्हें यहीं बताया उन्होंने युद्ध जीत लिया है वो फोर्चने ने कारगिल छोड़ने को मजबूर कर दिया पर इन्होंने फिर भी उसे अपनी जीत बताया बाला कोट में इनके घर में गुसकर ठोक आए अब उस सदमे को भुला कर उस सैनिक का पुतला बना कर रिज रहे हैं जिसे 48 गंटे से जादा रोकने का इनके पिछवाड़े में दम नहीं बचा था इसका मतलब यह है कि गदो की दुम पर गुलाब का फूल बांद कर उन्हें बागवान बनाया जा रहा है मज़े की बात यह है कि जिनके पास तैमंद खरीदने के पैसे नहीं है वे दुनिया के देशों से मिली भीक पर पुतले बनवा रहे हैं वे भी भारते सैनिकों का पुतला जिसे पाकिस्तानी जनता को दिखा कर यह अपनी ही खिली उडवा रहे हैं यानि भारते सैना का इनके दिलों में कितना खोप है यह उसकी सोच पुतलों पर उतार रहे हैं शायद पाकिस्तान को लगता है कि उनके इस व्यवार से भारत भी उसके 93,000 पाकिस्तानी सैनिकों के पुतले बनवाएगा पर भारत में माल लोगों के पुतले इस्थापित होते हैं बुजदिल और भारत की सड़क और टोइलेट साप करने वाले पाकिस्तानी सैनिकों के तो बिलकुल नहीं आकिस्तान अभिननन को अपने म्यूजिम में सजा कर रोज उसकी सफाई और साज सज़का ध्यान रखेगा यह भी बड़ी बात है क्योंकि पाकिस्तान के दिल में अभिनननन का डर सदैव कायम रहेगा वैसे उस मा के लिए यह बहत गर्व की बात होगी जिसने इस सूरवीर को जनम दिया है क्योंकि उसकी मुरद देखकर पाकिस्तान अपने भीतर भी ऐसी ही बहत दूरी पैदा करने की कोशिस करेगा पर मदर्शा चाप लोगों में बहत दूरी की ललक नहीं होती है इन्हें तो हुरों की गिंती से ही फुरसत नहीं है आसा है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा आपसे सिगर बेट होगी तब तक के लिए अनुमती दीजिए जै जवान जै किसान जै हिंद बन्दे बात्रम